नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubah.org नई सुभा के इंडिपेंडिन्ट लिविंग प्रोग्राम के आडियो लेर्णिंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूँ एहसन इकबाल आज हम बनाने सिखेंगे दही पकोडी इसके लिए जो अज़्जा हमें दरकार हैं वो ये हैं दही 1 किलो रेडि मेट पकोडी का पैकेट नमक 1 टी स्पून या हस्ब जायका काले मिर्च 1 टी स्पून हरे मिर्च 2 अदद बारीक चॉप की हुई उबले हुए आलू 2 अदद क्यूब्स कटे हुए 1 बड़ा टिमाटर क्यूब्स कटा हुई प्याज एक अदद बारीक चॉप की हुई खीरा एक अदद बारीक चॉप किया हुआ चाट मसाला हस्ब जायका पापडी का पैकेट एक अदद तरकीब पकोडी को इस्तमाल करने से पहले 5 मिनट तक गरम पानी में भिगो लें एक बॉल लें और उसमें दही डाल कर काले मिर्च और नमक शामिल करें और अच्छे से मिक्स करें अब उसमें आलू, टिमाटर, प्याज, पकोडी और खीरा शामिल करके अच्छे से मिक्स करें उसके बाद हरे मिर्च शामिल करके एक बार फिर मिक्स करें फिर पापड़ी और चाट मसाला शामिल करके एक प्याली में निकालें और इंजॉय करें मज़ेदार दही पकोड़ी तैयार है ये थी हमारी आज की रेसिपी मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए